तीन महीने के लिए बिहार की कुछ ट्रेनों का परिचालन हो गया है कैंसिल। जानेंगे इस वीडियो अपडेट में। इस वीडियो अपडेट को करते हैं शुरू। उससे पहले RAIL NEWS चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार 1 दिसंबर से लेकर के 30 मार्च तक यानी कि तीन महीने तक ट्रेनों का परिचालन कैंसिल कर दिया गया है। इसमें लगभग हाजीपुर समस्तीपुर जोन की भी कई ट्रेनें शामिल है और बिहार के रास्ते और बिहार से चलने वाली कई ट्रेनें पहले से ही शुमार हैं। जानेंगे इस वीडियो अपडेट में सभी ट्रेनों के लिस्ट के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। और यह ट्रेन ईस्ट सेंट्रल रेलवे के द्वारा चलाई जा रही है। इसी साल 1 दिसंबर से लेकर के 30 मार्च आने वाले नए साल तक इन ट्रेनों का परिचालन कैंसिल रहेगा। इनके लिए रेलवे अलग से लिस्ट बना चुकी है और पहली ट्रेन मुजफ्फरपुर से बनारस के बीच चलने वाली स्पेशल ट्रेन है। यह ट्रेन 15,161 के नंबर से चलती है। मुजफ्फरपुर से बनारस के बीच इस ट्रेन का परिचालन स्थगित रहेगा। 28 मार्च तक यह ट्रेन कैंसिल कर दी गई है। इस ट्रेन के अलावे पाटलिपुत्र जंक्शन से चलने वाली लखनऊ के बीच स्पेशल ट्रेन को भी कैंसिल कर दिया गया है। ट्रेन नंबर 12529 की हम बात कर रहे हैं, जो कि पटना से पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन से लेकर लखनऊ के बीच चलती है दोनों ही दिशाओं में। इन ट्रेनों के अलावा इस रास्ते से गुजरने वाली मालदा टाउन नई दिल्ली एक्सप्रेस ट्रेन को कैंसिल कर दिया गया है। वहीं कोलकाता अमृतसर एक्सप्रेस ट्रेन भी कैंसिल रहेगी। इसके अलावा Sealdah Ajmer express train, Anand Vihar Malda town express train के साथ साथ Kamakhya Delhi Brahmaputra mail express train, Ambala cantt Barauni express train, train number 14534 के साथ यह ट्रेन भी कैंसिल रहेगी, जो कि बरौनी से अंबाला कैंट के बीच चलती थी। वहीं जयनगर की बात करें तो जयनगर से अमृतसर को जाने वाली ट्रेन कैंसिल रहेगी। इसके अलावे सीतामढ़ी से भी चलने वाली स्पेशल ट्रेन कैंसिल रहेगी। सीतामढ़ी से आनंद विहार यानी कि दिल्ली जाने के लिए जो ट्रेन चलती थी उस ट्रेन का परिचालन भी स्थगित कर दिया गया है और यह ट्रेन 6 दिसंबर से लेकर 28 फरवरी तक नहीं चलेगी। उम्मीद करते हैं कि आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कुछ और भी नई ट्रेन रेलवे चलाएगी। अगर नई ट्रेन रेलवे चलाती है तो उसका अपडेट हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे और साथ ही अगर ट्रेन कैंसिल होती है तो उसका भी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में देंगे। यह अपडेट कैसा लगा कमेंट करके बताएं। साथ ही नई ट्रेनों का अपडेट के लिए हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब।